तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ, अक्सर छोटी मशीनों में जब चलाते हैं, तेज़ चलाते हैं तो क्या होता है, डिब्बिया बाहर निकल जाती है गिर के। डिब्बिया मतलब ये बाॅबिन केस, जब हम लोग इसको लगाते हैं और जब मशीन चलती है तो कभी कभी क्या होता है, बाॅबिन केस बाहर फेंक देती है, चलते चलते नीचे गिर जाती है या अटक जाती है और यूँ यूँ हिलने लगती है, ऐसे यूँ यूँ करके जो हिलने लगती है। तो ऐसा क्यों होता है, तो इसको सिंपली आपको ठीक करना बताएंगे। इसमें क्या होता है, शटल लगा होता है। देखिए नाल के अंदर शटल लगा हुआ है, ये देखिए कितना लूज़ है। लूज़ होता है लेकिन थोड़ा लूज़ होता है, ये बहुत लूज़ होगी, शटल कट जाता है। तो उसको शटल नया लगाना बताएंगे और उसमें क्या क्या दिक्कत आती है ये भी बताएंगे आपको ठीक करना। सबसे पहले आपको सिंपली नाल खोल लेना है, दोनों स्क्रू खोल लें, दोनों स्क्रू खोल लें। इसमें क्या करना है, नया शटल आपको लगाना है। ये मेरे पास नया शटल भी है, देखिए नया शटल। तो इसको जब लगाते हैं हम लोग, देखिए नया शटल इसमें लगा रहे, साफ नहीं करना है, तो शटल जो घूम नहीं रहा, बहुत टाइट है। तो इसको आपको ढीला कैसे करना है इसका भी तरीका बताएंगे आपको। इसमें सबसे बेस्ट तरीका है, नाल खोल के आप दुकान ही ले जाइए उनके, वो भी ठीक कर सकते हैं, खोल के एकदम रमा कर देंगे। अगर घर पे करना है तो इसके लिए आपके पास जुगाड़ है कुछ, आपको जो है ये कागज़ के टुकड़े मैंने बनाए, देखिए जब शटल टाइट हो, ये मैंने 4 टुकड़े बनाए, तो सिंपल इसकी मदद से भी आप नाल ढीला कर सकते हैं शटल। ये देखिए एक कहाँ कहाँ रखना है, वहीं वहीं रखना आपको डबल। अगर मोटा कागज़ है तो सिंगल ही हो जाएगा। पहले आपको शटल लगा के चेक करना है, अगर ढीला है तो इसको लगाने की ज़रूरत ज़री सी भी नहीं है। 2 हो गए, 3, 1, 4। इसके बाद आपको बैक नाल लगाना है। ये देखिए कागज़ हल्का सा अंदर कर दिया। इसके बाद आपको शटल पत्ती ऊपर से लगाना है, जिन्हें टाइट कर दिया। उसके बाद हमने शटल लगा दिया। शटल आपका देखिए एकदम रमा हो गया। अगर आपको पहले नया शटल लगाना है, अगर शटल सही आ रहा है कागज़ लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर टाइट आ रहा है तब आपको कागज़ लगाना है, या दुकान पर जाकर आप रवा भी करवा सकते हैं। तो सिंपली मैंने घर वाली जुगाड़ बता दी है। इसके बाद सिंपली आपको लगा देना है।
ये आपका नया शटल लग के तैयार है। तो सिंपली आज की वीडियो में था, अगर Bobbin Case बाहर निकले गिर जाए तो उसको कैसे ठीक करें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा।